लोगों ने पीछे के क्लास में रिमूव टू के बारे में पढ़ा था और बहुत अच्छा खासा रूल इसमें पढ़ लिया है। मतलब जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा, पहला ही रूल तो हमने पढ़ा ही है और वो रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसी के आधार पे पूरा चैप्टर चलेगा। टू का मतलब क्या होता है भाई? टू का मतलब एक होता है भी, जिसे English में ऑल्सो कहते हैं, और टू का एक और मीनिंग होता है हद से ज़्यादा। तो हद से ज़्यादा पर आपने बहुत सारे एग्जाम्पल्स ले लिए हैं। टू का हिंदी हद से ज़्यादा होता है और टाइप वन में मैंने बताया था कि स्ट्रक्चर क्या होता है भाई, to plus adjective to plus V one. इसी में से कहता है कि इस टू को हटाओ, रिमूव टू का नाम ही है कि टू को हटाओ, रिमूव मतलब हटा देना, और टू को हटा करके कुछ ऐसा शब्द लगाना कि वाक्य का अर्थ ना बदले और वाक्य सही भी हो जाए और रिमूव टू भी हो जाए। तो हमने कहा था कि टू के जगह पे सो रख देना और बाकी एडजेक्टिव जैसा का तैसा है, और दैट लगा करके इस टू प्लस we one को एक सेंटेंस में बदल देना। बस ध्यान रहे कि ये सेंटेंस जो है वो नेगेटिव में होना चाहिए। किस में होना चाहिए? नेगेटिव में होना चाहिए। यानी टू प्लस we one को हम एक सेंटेंस में बदलेंगे और वो नेगेटिव सेंटेंस होना चाहिए, ठीक है। तो यही हमने पढ़ा था और इस पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी लिया था। जैसे एग्जाम्पल में है कि Sita is too fat to run. अभी देखो इस सेंटेंस में क्या है, to plus adjective to plus V one, to run verb का पहला रूप है। तो अगर आप इसका रिमूव टू करते तो आप ऐसे करते कि Sita is so fat, Sita इतनी मोटी है दैट कि, अब कोई सेंटेंस बना दो कि एक नेगेटिव सेंटेंस बनाना है कि इतनी मोटी है कि वह दौड़ नहीं सकती है, तो शी कैन नॉट रन, वह दौड़ नहीं पा रही है, she is not able to run. हाँ, तो ऐसे करके आप बना सकते हो, ठीक है ना। दौड़ने के योग्य नहीं है, she is not able to run. तो आप वह या ऐसे भी बना सकते हो कि वह दौड़ नहीं पाती है, है ना, तो या वह नहीं दौड़ती है, शी डज नॉट रन, कुछ भी करके एक नेगेटिव सेंटेंस बना देना होता है। ज़्यादातर तो कैनॉट से ही लोग बनाते हैं, एग्जाम में भी कैनॉट वाला आता है। तो ये तो मान लो कि नेगेटिव है। तो देखो ध्यान से, टाइप वन में क्या था कि to plus adjective to plus V one, यही टू प्लस we one को थोड़ा ध्यान देना है। टू प्लस we one को सेंटेंस में बदलना है एक नेगेटिव। लेकिन आज का रूल नंबर टू देखो, रूल नंबर टाइप नंबर टू में क्या है ना कि अगर टू प्लस एडजेक्टिव, देखो to plus adjective to plus V one है, लेकिन यहाँ देखो to plus adjective not to plus V one है। यहाँ पर ध्यान देना, ये टू प्लस we one है और ये not to plus V one है। तो करना क्या है आपको कि ये जो आप नेगेटिव बनाते थे ना, अब इसी सेंटेंस को आप अफर्मेटिव बनाओगे, बस हो गया। To plus adjective to plus V one रहता है तब आप इसको नेगेटिव बनाते, लेकिन अगर to plus adjective not to plus V one हो तब आप सो बदलोगे ही, जानते ही हो, एडजेक्टिव लगाओगे ही, दैट लगाओगे ही, लेकिन इस सेंटेंस को मैं जब इसको तुम सेंटेंस में बदलोगे तब आप उस सेंटेंस को अफर्मेटिव यानी सकारात्मक बनाओगे। यानी जो आप कैनॉट लगाते थे अब आप कैन लगाओगे, बस कुछ और है नहीं। तो मैं फिर से एक बार थोड़ा दिखा दूँ आपको, पूरा पूरा रूल यही है सामने है हमारे कि to plus adjective to plus V one तो नेगेटिव सेंटेंस बनेगा, और not to plus V one रहेगा तो अफर्मेटिव यानी सकारात्मक वाक्य बनेगा, बस यही है। तो अभी मैं आपको एग्जांपल्स दिखाऊंगा तो दोनों टॉपिक, दोनों टाइप पर एग्जांपल दिखाऊंगा, ठीक है ना। ये टाइप वन है, ये टाइप टू है। करना क्या है, टाइप वन में सेंटेंस नेगेटिव बनता है और टाइप टू में सेंटेंस अफर्मेटिव बनता है। पॉजिटिव दिखेगा टू प्लस we one तो सेंटेंस नेगेटिव बनेगा और नॉट टू दिखेगा तो अफर्मेटिव बनेगा, यानी उल्टा है, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस। ये सकारात्मक है, ये सकारात्मक है तो ये नकारात्मक जाएगा, और ये नकारात्मक है तो ये सकारात्मक जाएगा, बस हो गया। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। टाइप टू बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, वो सब लोग पढ़ाते भी नहीं है तो मैं पढ़ा रहा हूँ, ध्यान से देखना है। He is too fat to run. अभी देखो ये सिंपल वाला है, टू प्लस वी वन है ना, तो हद से, वह हद से ज़्यादा मोटा है दौड़ने के लिए, अर्थात वह इतना मोटा कि दौड़ नहीं सकता, तो he so fat that he can not run. लेकिन अगर देखो अगला वाक्य, he is too strong not to fight. अभी देखो ये टू फाइट नहीं है, ये नॉट टू फाइट है, तो जब आप वाक्य बनाओगे ना तो कैन नॉट नहीं, सिर्फ आप कैन लगाओगे, तो he is so strong that he can fight, वो इतना मजबूत है कि वह लड़ सकता है। अच्छा आप कैनॉट लगा भी नहीं सकते, लग, कैनॉट लगाओगे तो हिंदी भी गड़बड़ाएगी कि वह इतना मजबूत है कि वो नहीं लड़ सकता। अरे भाई मजबूत है तो लड़ेगा ना, तो he is so strong that he can fight answer होगा, ठीक है। मैं और भी एग्जाम्पल्स देके एकदम क्लियर कर दे रहा हूँ, डोंट वरी। अभी देखो example, he is too small to touch the fan. तो अभी देखो टू प्लस वी वन है, बस टू प्लस वी वन है तो नेगेटिव बनेगा, he is so small that he can not touch the fan. लेकिन अगर यही नेगेटिव रहता not to touch the fan, देख रहे हो ना, तो अब ये कैसे बनेगा, तो he is too tall not to touch the fan. इसकी हिंदी निकालना थोड़ी मुश्किल है, जो नहीं पढ़ाई किया है, जो कॉन्सेप्ट नहीं रखा है इसका, थोड़ा सा टाइम लगता है, धीरे धीरे अभ्यास करने से ये सब क्लियर हो जाता है। तो वह हद से ज़्यादा लंबा है not to touch the fan, तो ऐसे तो हिंदी निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसका अर्थ समझो, यही अर्थ है इसका कि he is so tall that he can touch the fan, वो इतना लंबा है कि पंखे को छू सकता है। तो बड़ा ही अनोखा है ये सेंटेंस, है ना, स्पेशल है, सब लोग इसको बोल भी नहीं पाएंगे। तो टू प्लस वी वन आए तो नेगेटिव बनाना, और not to plus V one आए तो पॉजिटिव यानी अफर्मेटिव बनाना, simple. She is too lazy to work. अब देखो टू प्लस वी वन है ना, तो नेगेटिव बनाना, she is so lazy that she can not work, वो इतना आलसी है कि वह काम नहीं कर सकती है। लेकिन अगर यही एग्जाम्पल देखो, she is too brilliant not to solve this question, तो ऐसा लग रहा है कि वो हद से ज़्यादा ब्रिलियंट है इस सवाल को हल नहीं करने के लिए, तो इससे तो कुछ अर्थ ही नहीं क्लियर हो रहा है। इसका अर्थ क्लियर तभी होगा जब आप सो से इसका बनाओगे, ठीक है। तो नॉट टू दिख रहा है ना, तो आपको सकारात्मक बोलना पड़ेगा। He, she is so brilliant that, that तो बीच में कनेक्टिव आता ही है। अब not to solve this question है तो she can not solve this question नहीं करोगे आप, she can solve this question. वैसे भी ब्रिलियंट है तो सॉल्व तो करेगी ही, तो वह हद से ज़्यादा ब्रिलियंट है कि वह इस सवाल को हल कर सकती है। फिर से एग्जाम्पल, इतना एग्जाम्पल ही दे दूंगा कि क्लियर हो जाएगा। You are too weak to stand, देखो टू प्लस वी वन है तो नेगेटिव बनेगा ना, तुम हद से ज़्यादा, यू आर सो वीक, तुम इतने कमज़ोर हो ना, that you could not stand, कि तुम खड़े नहीं हो सकते थे, क्योंकि पास्ट में चल रहा है इसलिए कुड लगाया हूँ, ठीक है। लेकिन अगर यही नेगेटिव है तो you are too strong not to stand, आप देख रहे हो नॉट टू स्टैंड है, टू प्लस वी वन नहीं है बल्कि not to plus V one है, तो आप पॉजिटिव बनाओगे, बस simple. You are too strong that you could stand, यहाँ पे कुड होगा, थोड़ा ध्यान देना, ठीक है ना, पास्ट टेंस में चल रहा है ना। तो यू आर, तुम इतने मजबूत थे, यहाँ पे सो भी छूट गया मेरे से, you are so strong that you can, you could stand, तुम इतने मजबूत थे कि तुम खड़े हो सकते थे। फिर से एग्जाम्पल देखो भाई, प्रैक्टिस का ही खेल है सब, स्पेशल है थोड़ा।
बट, अ, कई लोग इसे Remove too में पढ़ाते ही नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एकदम हूबहू इस एग्जाम में आएगा भी। She is too foolish to plus V one this question, यानी वह हद से ज़्यादा मूर्ख है इस सवाल को हल करने के लिए, अर्थात इतना मूर्ख है, she is so foolish that she can not solve this question, ठीक है भाई। लेकिन she is too intelligent not to solve this question, देख रहे हो ना, तो नॉट टू सॉल्व हो गया, तो जब अब तुम इसका Remove too करोगे ना तो पॉजिटिव में करोगे, तो she is so intelligent, so देखो टू की जगह सो लगा दिया और आगे वाक्य सकारात्मक आएगा, that she can solve this question. अच्छा नॉट आप लगा भी नहीं सकते, अजीब लगेगा फिर। Meera is too heavy, Meera हद से ज़्यादा भारी है टू जंप। अभी देखो टू प्लस वी वन है ना, टू प्लस वी वन है तो हमें नेगेटिव चाहिए, मीरा हद से ज़्यादा भारी है अर्थात Meera is so heavy that she can not jump, ठीक है। अभी देखो ये एग्जाम्पल, ये सब यही सब आता है, वो बहु ऐसे ही आएगा। Monu is too free, Monu हद से ज़्यादा खाली है, not to meet every any one. तो ऐसे तो हिंदी निकालना थोड़ा मुश्किल होगा, इसका तुम Remove too करके ही हिंदी नहीं समझ पाओगे। तो मोनू, अब देखो not to plus V one है ना, तो not to plus V one का जब तुम करोगे Remove too ना तो वो सकारात्मक बनेगा। तो Monu is so free, Monu इतना फ्री है ना that he can meet any one, कि वो किसी से भी मिल सकता है। तो थोड़ा स्पेशल है भाई, थोड़ा ध्यान देना है। फिर से देखो कितना प्यारा है, you are too busy to do this work. अभी देखो टू प्लस वी वन है, तो टू प्लस वी वन है तो नेगेटिव बनेगा। You are so busy that you can not do this work, तुम इतने बिजी हो कि तुम इस काम को नहीं कर सकते। लेकिन यही देखो, you are too free not to do this work, ये पे नॉट टू डू है ना, तो नॉट टू है तो भाई सकारात्मक बनेगा, यानी प्लस है, यानी प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस। यू थोड़ा सा इधर भी ध्यान देना होता है ना, बिजी फ्री ये सब पे भी थोड़ा ध्यान देना होता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा अभ्यास करते करते। यू आर टू फ्री, तुम तुम हद से ज़्यादा फ्री हो, not to do this work का मतलब क्या है, तो भाई नॉट टू लगा है इसका मतलब सकारात्मक बोलना है अब। तो यू आर सो फ्री, तुम इतने फ्री हो that you can do this work, तुम इस काम को कर सकते हो, ठीक है ना। फिर से एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल बहुत सारे देता हूँ मैं। He is too weak to run, वह हद से ज़्यादा कमज़ोर है दौड़ने के लिए, अर्थात वो इतना कमज़ोर है, देखो टू प्लस वी वन है ना तो नेगेटिव बनेगा, दैट ही कैन नॉट रन, कि वह दौड़ नहीं सकता, ठीक है। फिर से एग्जाम्पल देखो, Mukesh is too fat to dance, simple है भाई, टू प्लस वी वन है ना, तो Mukesh is too fat to dance, तो Mukesh is so fat that he can not dance, Mukesh इतना मोटा है कि वह दौड़, अ, नाच नहीं सकता है, ठीक है। चलो भाई बहुत ही सिंपल था। अब आता है टाइप थ्री। टाइप थ्री में देखो करना क्या आपको, कुछ है नहीं इसमें, जो बेसिक पढ़ लिया उसके लिए कुछ है नहीं इसमें। पीछे की पढ़ाई अब थोड़ा थोड़ा हैंड करता जाऊंगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। आपने ये रूल तो पढ़ ही लिया है, to plus adjective to plus V one, वाक्य नेगेटिव में बनता है। कभी कभी क्या करता है ना कि इस स्ट्रक्चर को तो दिखाएगा, लेकिन इस स्ट्रक्चर को दिखाने के साथ साथ ये बीच में जोड़ देगा एक फॉर, फॉर के साथ एक कोई भी नाउन या प्रोनाउन जोड़ देगा, ठीक है ना, कोई भी नाउन या प्रोनाउन जोड़ देगा, कुछ भी जोड़ देगा, for Ram, for me, for Shyam, for you, ऐसे करके जोड़ देगा। अच्छा, फॉर प्रीपोजिशन है जिसका हिंदी होता है के लिए, और प्रीपोजिशन के बाद नाउन या प्रोनाउन आता है तो आएगा। तो करता क्या है ना कि इस स्ट्रक्चर में ये बीच में दे देता है फॉर नाउन या प्रोनाउन। थोड़ा ऐसा स्ट्रक्चर दिखा दूँ, टू प्लस एडजेक्टिव और टू प्लस we one इतना तो पढ़े ही थे, लेकिन बीच में देखो क्या दिया, फॉर प्लस ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट ही कोई नाउन या प्रोनाउन होगा, ठीक है ना। प्रीपोजिशन के बाद नाउन ऑब्जेक्टिव केस आता है तो नाउन या प्रोनाउन का ही ऑब्जेक्टिव केस बनता भी है। तो आप ऐसे नॉर्मली समझो कोई ऑब्जेक्ट आएगा जो कि या तो कोई नाउन हो सकता है या प्रोनाउन हो सकता है, जैसे राम श्याम सीता गीता या मी हिम, ये सब आ सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, तो कुछ है नहीं इसमें खास, ठीक है ना प्यारे बच्चों, इसमें कुछ भी खास नहीं है, इसमें कुछ भी खास नहीं है, एकदम सिंपल है। आइए दिखाते हैं। अभी देखो पीछे तक क्या पढ़े थे, मैं इसको थोड़ा सा हटा दे रहा हूँ। This box is too heavy to lift, lift मतलब उठाना, तो to plus adjective to plus V one इतना तो जानते ही हैं, लेकिन इसमें फॉर मी रखा है, थोड़ा स्पेशल वाक्य किया है, चीज़ वही है। अरे टू लगा है, टू प्लस we one है तो नेगेटिव बनाएंगे, not to रहता तो पॉजिटिव बनाते, टू प्लस we one है तो नेगेटिव बनाएंगे। तो this box is too heavy for me to lift, यानी यह बक्सा हद से ज़्यादा भारी है मेरे लिए टू लिफ्ट। तो भैया मेरे लिए भारी है तो मैं नहीं उठा सकता हूँ, सिंपल। तो आ जाओ, this box is so heavy that I can not lift it, इतना भारी है कि मैं नहीं उठा सकता हूँ। तो सिंपल ऐसे ही बनाना है, भाव को समझना है। टी ओ ओ ये जहाँ लग गया ना तो वाक्य का भाव नेगेटिव ही आएगा, तो बस नेगेटिव बना दो। अगर मी की जगह यू रहता तो you can not lift it, कुछ है नहीं, पीछे वाला ये थोड़ा सा घुमा फिरा दिया है, है ना। अच्छा कभी कभी इसको पैसिव भी, भी बना देता है, क्योंकि पैसिव मैंने आपको अभी पढ़ाया नहीं, अगर आपने पढ़ा है तो ठीक है। कभी कभी इसी वाक्य को ऐसे लिख देगा, this box is so heavy that it, it का मतलब ये box, can not be lifted, can not be lifted, इसे उठाया नहीं जा सकता है। बक्सा इतना भारी है कि इसे उठाया नहीं जा सकता। अरे कैसे भी नेगेटिव बनाना है, बनाओ, कोई भी वाक्य बनाओ। या I can, it can not be lifted by me, it can not be lifted by me, इसे उठाया नहीं जा सकता है मेरे द्वारा। या नॉर्मल बनाओ, I can not lift it, मैं इसे उठा नहीं सकता। को, कोई भी वाक्य बनाओ, ठीक है, मेन नेगेटिव होना चाहिए अगर पॉजिटिव दिख रहा है तो। This question is too hard for you to solve, मतलब यह क्वेश्चन हद से ज़्यादा कठिन है तुम्हारे लिए सॉल्व करने के लिए। तो ये बीच में फॉर यू आ गया ना, क्या मतलब है हमें, बस हमें इसका नेगेटिव बना देना है। तो this question is so hard, ये इतना कठिन है दैट कि you can not solve it, कि तुम इसे सॉल्व नहीं कर सकते। चाहो तो पैसिव में बना लो कि this question is so hard that it can not be solved by you, इसे सॉल्व नहीं किया जा सकता है तुम्हारे द्वारा। ज़्यादातर यही वाला आता है, लेकिन वो भी जानना जरूरी है। This water is too cold for a child, अब देखो फॉर के बाद ए चाइल्ड आ गया, भाई पानी हद से ज़्यादा गर्म है तो किसके लिए, एक बच्चे के लिए, टू ड्रिंक, पीने के मामले में। तो पैसिव बनाना है तो this water is so hot, यह पानी इतना गर्म है, देखो टू को मैंने सो में बदला, दैट की a child can not drink it, कि एक बच्चा इसे पी नहीं सकता। चाहो तो आप पैसिव बना लो कि it can not be drunk by a child, ठीक है, लेकिन ये ज़्यादातर आता है तो इसी पर ध्यान देना है। ये क्वेश्चन फेमस है, यही आता है बार बार, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है।
Mount Everest is too high for me to climb, Mount Everest हद से ज़्यादा हाई है मेरे लिए क्लाइंब करने के लिए। अच्छा मान लो फॉर मी नहीं रहता तो कैसे बनता, Mount Everest is too high to climb, Mount Everest हद से ज़्यादा ऊंचा है चढ़ने के लिए। तो भाई किसी ना किसी को तो चढ़ाओगे ना, तो अब आप ऐसे बनाते कि Mount Everest is so high that no one can climb it या any body can not climb it, ऐसे बनाते। लेकिन ये मेरे लिए कह रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग चढ़ भी जाते हैं माउंट एवरेस्ट पे, तो भाई मेरे लिए तो बहुत ऊंचा है, मैं नहीं चढ़ सकता। तो इसको आप कैसे बनाओगे कि Mount Everest is so high that I can not climb it. Basic मैंने बता दिया है, इसी बेस पर पूरा चैप्टर ही आधारित है, ठीक है ना। टू देखते ही नेगेटिव फीलिंग आनी चाहिए। हाँ, टू भी दिख जाए और नॉट भी दिख जाए तो फिर पॉजिटिव बनाना पड़ता है, ठीक है ना। तो Mount Everest is so high that I can not climb it, है ना। इसको पैसिव बना सकते थे, it can not be climbed by me. अभी देखो, this matter is, this matter is too complicated, जटिल कठिन, फॉर द पुलिस, पुलिस के लिए यह मैटर हद से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है पुलिस के लिए टू सॉल्व, सॉल्व करने के मामले में। तो अब बनेगा क्या, अर्थात कह रहा है कि यह मैटर हद से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है पुलिस के लिए सॉल्व करने के मामले में, अर्थात यह मैटर इतना कॉम्प्लिकेटेड है डैट कि the police can not solve it, कि पुलिस इसे सॉल्व नहीं कर सकता। या आप ऐसे बना देते, इट कैन नॉट, इट मतलब matter, it can not be solved, the this matter is so complicated that it can not be solved by the police, ठीक है, बाय द पुलिस। तो आप बना सकते थे बाय द पुलिस। तो ये वाला भी आता है कभी कभी, लेकिन जो अभी ऊपर मैं दिखाया हूँ ना लिख करके, यही मेन होता है। कोई दिक्कत हो बोलिएगा। This book is too expensive, expensive मतलब महंगा, फॉर मी मेरे लिए टू बाई। अगर मैं फॉर मी नहीं लगाता तो फॉर एनी वन मान लिया जाता है, ठीक है ना, फॉर एनी वन किसी के लिए भी, लेकिन फॉर मी है तो भाई मेरे लिए। तो यह किताब हद से ज़्यादा महंगा है मेरे लिए ख़रीदने के लिए, अर्थात इतना महंगा है कि मैं ख़रीद नहीं सकता। This book is so expensive that I can not buy it, ठीक है। पैसे भी बना सकते थे दैट इट, इट मतलब वो book, it can not be bought by me, ठीक है। तो टॉपिक एकदम क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। अभ्यास सबसे ज़रूरी है, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो तो दिक्कत होगा। पढ़ाई से ज़्यादा तो प्रैक्टिस ज़रूरी है। पढ़ाई तो अगर चाहे इंसान तो हर एक चैप्टर को एक एक दिन में ख़त्म कर लेगा, टारगेट बना लेके एक दिन में ख़त्म कर लूँगा। ख़त्म करना काफ़ी नहीं होता है, उसका बार बार अभ्यास करना पड़ता है। तो मैंने आपको जितने भी एग्जाम्पल्स दिए उन्हीं में से कोई एक एग्जाम में आ जाएगा, मन से पढ़िएगा, ठीक है ना, full out of full marks आएंगे। थैंक यू। अगला टॉपिक क्लास शुरू करेंगे इसके बाद, ठीक है ना। इसके बाद अगली क्लास आएगी तो उसमें भी कुछ रिमूव टू का टॉपिक होगा, टाइप्स होंगे, लेकिन सब इसी पर आधारित है, जितना पीछे पढ़े सब उसी पर आधारित है, ठीक है, ओके।